नमस्कार दोस्तों जिसका उप्योग सर्दी जुखाम नजला और एलर्जी के लक्षणों से राहत पाने के लिए किया जाता है। यानि त्वचा पर पुरानी खुजली की समस्या होने पर, त्वचा पर एलर्जी होने पर और त्वचा पर रैशेस होने पर भी लीसेट सिरप को लेने की सला दे सकता है। इफेक्स नहीं होते हैं। लेकिन कुछ पसेंट बच्चों में लीसेट सिरप की वज़ा से कुछ सामान्य साइड इफेक्स हो सकते हैं। जैसे मुँ में सूखापन होना, सिरदर्ध होना, शरीर में ठकान वसुस्ती होना, नीन अधिक आना, गले में खराश होना, दस्त होना, कब्स होना और उल्टी आने का मन होना आदी साइड इफेक्स लीसेट सिरप की वज़ा से हो सकते हैं। अब हम डिसकस करेंगे की लीसेट सिरप को कैसे लेना रिक्मेंडेड होता है। लीसेट सिरप को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है, और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। आमतौर पर दो साल से लेकर पाँच साल के बच्चों को डॉक्टर 2.5 मिलिलीटर लीसेट सिरफ को दिन में एक बार लेने की सला देते हैं। लीसेट सिरफ की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ बच्चों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको लीसेट सिरफ को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही बच्चे को देना चाहिए। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है। तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे कि लीसेट सिरफ को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। दो साल से कम उम्र के बच्चों को लीसेट सिरफ को देना रेक लेकिन कुछ बच्चों को लीसेट सिरफ को लेने के बाद नीन अधिक आ सकती है। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और अगर आपका सिरफ से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं।